डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं class 9th के लिए। class 9th का Science सब्जेक्ट को पढ़ते हैं CBSE NCERT book को फॉलो करते हुए, ठीक है। 9th class के Science का अगर बात करें तो हम लोग पिछले समय ग्राफ को पढ़ रहे थे, यानी कि ग्राफ में हम लोग ग्राफ का रिप्रेजेंटेशन देखें, representation of graph of motion, कि उसको हम लोग कितने तरीके से ग्राफ में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो हम लोग वहाँ पे पढ़े थे कि जो ग्राफ होता है वो मेनली टू टाइप्स होता है, एक डिस्टेंस टाइम ग्राफ होता है और एक वेलोसिटी टाइम ग्राफ होता है, ठीक है। तो डिस्टेंस टाइम ग्राफ का भी दो पार्ट्स था, एक यूनिफॉर्म मोशन, एक non uniform motion. Velocity time graph का भी तीन ग्राफ बनता है, एक uniform acceleration, non uniform acceleration और एक यूनिफॉर्म स्पीड। तो इस तरीके से हम लोग पिछला दिन ग्राफ के बारे में सीखे थे। चलिए आइए आगे चलते हैं। जैसा कि जानते हैं एनसीईआरटी बुक को हम लोग फॉलो करते हैं, उसके बीच में क्वेश्चंस भी रहते हैं और उस क्वेश्चंस को भी हम लोगों को करते चलना है। तो चलिए फिर से बीच में का क्वेश्चन मिल गया है, क्वेश्चन, क्वेश्चन मिल गया है। तो अगर आपके पास बुक नहीं होगा तो हम क्वेश्चन भी बोलेंगे और उसके आंसर को भी बोलेंगे, आंसर को समझाएंगे। तो सभी चीज़ें यहाँ पर डिस्कस होगी। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, क्वेश्चन पहले लिखना होगा, क्वेश्चन नंबर 1। ये एनसीईआरटी का class 9th का Science के क्वेश्चन है। चैप्टर कौन सा, तो चैप्टर मोशन, ठीक है। ये मोशन चैप्टर से हम लोग पढ़ रहे थे। चलिए तो पहले क्वेश्चन को लिख लिया जाए, फिर हम बताते हैं इसका आंसर क्या होगा, इसको समझाएंगे कि ये क्या बोल रहा है क्वेश्चन, ठीक है। लिखा जाए, what is the, what is the nature of the nature, N A T U R E, what is the nature of the distance time graph, distance time graph for, for uniform and, uniform and non-uniform of an object, non-uniform of an object. चलिए क्या बोल रहे सवाल अच्छे से समझिए। बोल रहा है कि आपको डिस्टेंस टाइम ग्राफ खींचते हैं, दो सिचुएशन के लिए खींचते हैं, एक यूनिफॉर्म के लिए खींचते हैं, एक नॉन यूनिफॉर्म के लिए खींचते हैं। तो आप ये बोल रहे हैं, आप ये समझिए कि जब डिस्टेंस टाइम ग्राफ आप खींचते हैं तो यूनिफॉर्म के लिए क्या नेचर होता है और नॉन यूनिफॉर्म के लिए क्या नेचर होता है, मतलब कैसा ग्राफ मिलता है, ये हमें सवाल पूछ रहा है, ठीक है।
तो आप जानते हैं ना कि यूनिफॉर्म के लिए कैसा ग्राफ बनता है। तो यूनिफॉर्म के लिए एक तरफ डिस्टेंस टाइम डिस्टेंस रहता है, एक तरफ टाइम रहता है और उसका स्ट्रेट लाइन ग्राफ आता है। लेकिन नॉन यूनिफॉर्म होता है तो आप देख पा रहे होंगे, याद होगा पिछले क्लास का बात, डिस्टेंस ये होता था, इधर टाइम होता था, उसका ग्राफ ऐसे आता था, कर्व्ड लाइन है ना, ये कर्व्ड लाइन है। तो चलिए इसका सटीक आंसर लिखा जाए। आंसर क्या होगा? आंसर लिखेंगे for, for uniform motion of an object, for uniform motion of an object, comma, comma देंगे, its distance graph, its distance time graph is, its distance time graph is a straight line, a straight line, and, and for non-uniform motion of an object, for non-uniform motion of an object, comma, comma, its distance time graph is, its distance time graph is curved, C U R, curved. Curved का मतलब होता है मुड़ा हुआ, ठीक है, इसका मतलब होता है क्या, मुड़ा हुआ। चलिए, तो अब बोल क्या रहा था क्वेश्चन कि आप डिस्टेंस टाइम ग्राफ अगर खींचते हैं तो यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म के लिए कैसा नेचर का ग्राफ मिलता है। तो हम यही लिखे हैं कि फॉर यूनिफॉर्म मोशन में स्ट्रेट लाइन का ग्राफ मिलता है और for non uniform of an object के लिए जो ग्राफ आता है वो कैसा आता है, कर्व्ड आता है, ये कर्व्ड। तो आप क्या कीजिएगा, इस आंसर को लिखने के बाद दो ग्राफ बना दीजिएगा कॉपी में, ऐसे एक तरफ लिखिएगा इधर डिस्टेंस है, इधर डिस्टेंस हो गया दिखा दीजिएगा, और इधर हो गया टाइम, ठीक है। और ये टाइम कौन सी में, तो सेकेंड में, ये डिस्टेंस कौन सी में, तो मीटर में। इधर हो गया एक्स डैश आपका, जैसे ग्राफ बनाए थे हम लोग बना देंगे, उसके नीचे बना दीजिएगा ये ग्राफ, इधर वाई, इधर वाई डैश, यहाँ पे जीरो, यहाँ पे जैसा कि जानते हैं one second, two second, three second, बराबर बराबर दूरी पे फोर फाइव, यहाँ से कितना भी ले सकते हैं, ten metre, twenty, thirty, forty, fifty, right.
यहाँ पे लिख दीजिएगा for uniform motion, uniform motion. ये जो ग्राफ बना रहे हैं किसके लिए, यूनिफॉर्म मोशन के लिए। यूनिफॉर्म मोशन का मतलब क्या, वो स्ट्रेट लाइन, यानी कि एक सेकेंड में दस मीटर, दो सेकेंड में बीस मीटर, तीन सेकेंड में तीस, चार सेकेंड में चार। तो इस तरीके से इसका ग्राफ ऐसे दिखा दीजिएगा स्ट्रेट, इंच की सहायता से, स्केल की सहायता से सीधा ग्राफ बना दीजिएगा, ठीक है। एक उसके बगल में बना दीजिएगा इधर, यहाँ पे इधर लिख दीजिएगा टाइम, यानी सब कुछ वैसे ही लिख देंगे। इधर टाइम लिख दीजिएगा सेकेंड में, इधर लिख दीजिएगा डिस्टेंस किसमें, तो मीटर में, ठीक है। और यहाँ पे जीरो, यहाँ हो जाएगा एक्स डैश, यहाँ हो जाएगा वाई डैश, यहाँ हो जाएगा एक्स, यहाँ हो जाएगा वाई। अब इधर हम टू फोर से भी लिख सकते हैं, two second, four second, six second, eight second, ten second. इधर लिख सकते हैं fifty metre, hundred, one fifty, two hundred, कितना कितना का भी ले सकते हैं। यहाँ पे कैसे ग्राफ बनाइएगा, जीरो से स्टार्ट होता है, फिर डायरेक्ट इतना, फिर डायरेक्ट फोर सेकेंड में अगर वन फिफ्टी चला जाएगा, ये चला जाएगा, अगला सिक्स सेकेंड में ज़्यादा ऊंचा चला जाएगा। तो आप देख पा रहे होंगे ग्राफ ऐसे बनेगा, कर्व्ड ग्राफ, कर्व्ड ग्राफ बनता है, इसी को हम लोग बोलते हैं। यहाँ लिख दीजिएगा फॉर नॉन यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। तो आप देख पा रहे होंगे इसका जो आंसर लिखना है वो कैसे लिखना है, पहले आंसर लिख देना है, उसके नीचे दो ग्राफ बना देना है, एक यूनिफॉर्म के लिए एक नॉन यूनिफॉर्म के लिए। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टू, यानी कि क्वेश्चन नंबर टू क्या बोल रहे हैं इस क्वेश्चन का, question number two. Question number two पहले हम क्वेश्चन बोलते हैं और फिर हम उसका आंसर समझाएंगे, आंसर लिखवाएंगे। तो आप क्वेश्चन नंबर टू लिखिए, लिखिए, लिखेंगे question, what can you about the, what can you about the, what can you say about, what can you say छूट गया था तो से लिखिएगा, say about the motion of an object, about the motion of an object whose, whose distance time graph is a, distance time graph is a, a straight line, a straight line parallel to the time axis, parallel to the time axis. चलिए तो सवाल कंप्लीट हुआ। सवाल देखिए क्या बोल रहा है, अच्छे से समझिएगा कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ का मतलब एक तरफ आप देख पा रहे होंगे कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ में एक तरफ डिस्टेंस रहता है और एक तरफ टाइम रहता है। एक तरफ डिस्टेंस रहता है, एक तरफ टाइम बोल, बोल रहता है। अब बोल रहा है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ में एक ऑब्जेक्ट चलना शुरू कर देता है। अब चलना शुरू करता है तो उसका स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनता है। और स्ट्रेट लाइन कैसे ग्राफ बनता है, तो टाइम वाला जो एक्सिस है उसके पैरेलल बनता है। देख पा रहे होंगे, यानी कि अगर कोई ऐसा चले तो किस तरीके का मोशन होगा। What can you say about the motion. आप समझ पा रहे होंगे क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ में एक ऑब्जेक्ट जो है स्ट्रेट मतलब सीधा चलता है। कब सीधा चलता है? जब टाइम एक्सिस के पैरेलल, ठीक है। तो जो टाइम एक्सिस के जब पैरेलल चलता है तो ये कौन सा मोशन होता है? तो आप जी हाँ देख पा रहे होंगे ये कौन सा मोशन है, तो ये यूनिफॉर्म मोशन है। तो यहाँ पे आपको जब इसका आंसर लिखते समय करना क्या है, आंसर लिखते समय डिस्टेंस टाइम का ग्राफ वैसा ही बनाना है जैसा कि क्वेश्चन बोल रहा है। एक तरफ लिखिएगा टाइम सेकंड में, एक तरफ लिखिएगा डिस्टेंस कौन सी में, तो मीटर में, ये ऊपर की ओर है, यहाँ पे हो गया एक्स, यहाँ पे हो गया एक्स डैश, यहाँ पे हो गया वाई, यहाँ पे हो गया वाई डैश, यहाँ हो गया जीरो, यहाँ one second, two second, three second, four, five, six ऐसे दे दीजिएगा। टेन मीटर, ट्वेंटी मीटर, थर्टी कितना भी दे सकते हैं, इससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अब क्या करना है आपको, चूंकि सवाल में बोला गया कि what can you say about the motion of an object whose distance time graph is a straight line. A straight line तो होना चाहिए, लेकिन कैसे होना चाहिए, तो टाइम वाले का पैरेलल होना चाहिए। तो आप, आप बीस से भी पैरेलल कर सकते हैं, तीस से भी पैरेलल कर सकते हैं, कहीं से भी पैरेलल कर सकते हैं, लेकिन जो सवाल बोला है उसी के अकॉर्डिंग हम पैरेलल कर दिए। देखिए ये जो ग्राफ है दिख रहा है, ये डिस्टेंस, ऐसा सवाल बोला है। अब ये ग्राफ बनाने के बाद उसके नीचे से आंसर लिखेंगे, the motion, the motion be called, be called यूनिफॉर्म मोशन। अगर ऐसा कोई स्ट्रेट लाइन का ग्राफ आता है तो हम उसको कौन सा मोशन बोलते हैं? यूनिफॉर्म मोशन। ठीक है, तो आंसर बोल रहा था इसमें कि इसमें कौन सा, किस तरह का मोशन होगा अगर कोई डिस्टेंस टाइम ग्राफ में जो ग्राफ आएगा वो टाइम एक्सिस का पैरेलल जाएगा, तो कौन सा मोशन कहलाएगा? तो यूनिफॉर्म मोशन कहलाएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन पहले लिखिए, लिखा जाए question, what can you say about the motion, what can you say about the motion of an object, of an object whose, whose a speed time graph, a speed time graph is a straight line, is a straight line parallel to the, parallel to the time axis, parallel to the time axis। चलिए इसमें क्या क्वेश्चन बोल रहे हैं कि आपको स्पीड टाइम ग्राफ दिया हुआ है, ठीक है, स्पीड टाइम ग्राफ दिया है, इसका मतलब ये हुआ कि हमको जब आंसर करना होगा, सब कुछ सवाल यही बोल रहा है जो क्वेश्चन टू में बोल रहा था सेम क्वेश्चन थ्री में भी बोल रहा है, बशर्ते अंतर क्या है कि यहाँ पे डिस्टेंस टाइम ग्राफ बोल रहा था, यहाँ पे स्पीड टाइम ग्राफ बोल रहा है, और सब बात वही बोल रहा है कि अगर स्पीड टाइम का ग्राफ रहेगा तब अगर ग्राफ टाइम से पैरेलल जाएगा तो किस तरह का मोशन उत्पन्न होगा, या फिर आप उस मोशन के बारे में क्या कह सकते हैं, क्या बता सकते हैं, कब, जब यहाँ पे स्पीड टाइम का ग्राफ दिया रहेगा तब। यानी कि स्पीड टाइम का ग्राफ दिया हुआ है और जो ग्राफ निकलेगा वो टाइम के साथ क्या होना चाहिए, पैरेलल होना चाहिए, तब इस कंडीशन में कौन सा मोशन कहलाएगा। ठीक है, तो अगर कहीं भी ऐसा कुछ होता है तो एक तरफ लिखेंगे स्पीड और एक तरफ लिखेंगे टाइम, यानी कि सेम चीज़ वही बनाएंगे। तो जब थर्ड का भी आंसर लिखेंगे तो सबसे पहले आप ग्राफ बना लीजिएगा। ठीक है, एक तरफ लिखिएगा टाइम सेकेंड में, एक तरफ लिखिएगा स्पीड, कौन सी में स्पीड, तो मीटर पर सेकेंड में, ठीक है। और इधर लिखिएगा एक्स, इधर लिखिएगा एक्स डैश, इधर लिखिएगा वाई, इधर लिखिएगा वाई डैश, ठीक है। अब यहाँ पे बराबर बराबर ले, ले सकते हैं time, two second, four second, six second, eight second, ten second, twelve second, fourteen, sixteen. और इधर लिख सकते हैं हम लोग twenty metre per second, forty metre per second, sixty metre per second, eighty metre per second, hundred metre per second, इधर लिख सकते हैं। अब सवाल वही बोल रहा है कि हमको स्पीड और टाइम का ग्राफ होना चाहिए और जो ग्राफ निकल कर आएगा वो टाइम के साथ पैरेलल होना चाहिए, पैरेलल। तो आप इसके साथ सिक्सटी से भी पैरेलल निकाल सकते हैं, एटी से भी पैरेलल निकाल सकते हैं। चलिए, यानी कि पैरेलल दिखना चाहिए, तो हम एटी से निकाल दिए हैं। तो ये ग्राफ है। अब इस ग्राफ के बारे में बोल रहा था कि किस तरह का मोशन होना चाहिए, तो वही यूनिफॉर्म मोशन होना चाहिए, क्योंकि जहाँ कहीं भी आप देख लीजिए कि स्ट्रेट लाइन ग्राफ आ रहा है तो वहाँ पे आंसर क्या कीजिए, यूनिफॉर्म मोशन। तो चलिए ये ग्राफ आप बना लीजिएगा, अब उसके नीचे इसका आंसर लिखेंगे। आंसर क्या होगा, तो लिखेंगे a speed time graph is a straight line, a speed time graph is a straight line parallel to, parallel to time axis, parallel to time axis, comma, it means, it means that the speed of the object, it means that the speed of the object is not changing with time, is not changing with time, that is, that is the object is performing, the object is performing, performing का spelling P E R F O R M I N G, performing uniform motion, uniform motion. यानी बोल रहा है कि आप ग्राफ देखेंगे तो स्पीड जो है टाइम के साथ बिल्कुल चेंज नहीं कर रहा है, वो चेंज नहीं हो रहा है, बिल्कुल अपने ही अस्सी किलोमीटर पर सेकंड है तो अस्सी मीटर टू सेकंड में भी अस्सी का स्पीड, फोर सेकंड में भी अस्सी का ही स्पीड, सब टाइम बढ़ रहा है लेकिन अपना स्पीड वही रखे हुए है, वही है 80 मीटर पर सेकेंड। तो यही बोला जा रहा है कि अगर स्पीड टाइम ग्राफ में स्ट्रेट लाइन अगर पैरेलल टाइम एक्सिस के पैरेलल हो जाए तब जो यहाँ पे स्पीड वेरी करेगा, स्पीड चेंज नहीं होगा टाइम के रिस्पेक्ट में विथ टाइम। इसलिए हम बोलेंगे कि ऑब्जेक्ट कैसा परफॉर्मिंग कर रहा है मोशन, तो यूनिफॉर्म मोशन, ठीक है। तो इस केस में भी आपका यूनिफॉर्म आंसर होगा और दूसरे वाले क्वेश्चन में भी यूनिफॉर्म आंसर होगा। तो दूसरा तीसरा सब क्वेश्चन सेम था, अगर दूसरा समझ पा रहे होंगे तो तीसरा ऑलरेडी समझ पा रहे होंगे आप। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। और क्वेश्चन नंबर चार क्या बोल रहे हैं, तो पहले क्वेश्चन नंबर चार को करने के लिए सबसे पहले हम क्वेश्चन बोलते हैं, तो क्वेश्चन लिखा जाए फिर हम लोग देखते हैं कि क्या बोल रहे हैं। क्वेश्चन है what is the quantity, what is the quantity which is measured by the area, which is, which is measured by the area occupied below the, occupied, occupied का मतलब O double C U P I E D, occupied below the velocity time graph, occupied below the velocity time graph. चलिए सवाल को समझिए, क्या बोल रहे हैं सवाल। इसका आंसर करते वक्त सबसे पहले आपको ये समझना है what is the quantity which is measure by the area. Area हमको मेजर करना है किसमें, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में। तो सबसे पहले इसका आंसर बनाते समय वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाइएगा। एक तरफ लिखिएगा वेलोसिटी, वेलोसिटी, एक तरफ लिखिएगा टाइम, कोची में तो सेकेंड में। वेलोसिटी किसमें, तो मीटर पर सेकेंड में, ऊपर की ओर है। यहाँ पे वेलोसिटी टाइम में टेन से शुरू भी कर सकते हैं, टेन, ट्वेंटी, थर्टी, फोर्टी, फिफ्टी, इधर हो गया वाई एक्सिस, इधर हो गया वाई डैश, इधर हो गया एक्स, इधर हो गया एक्स डैश, ठीक है। चलिए तो इतना करने के बाद यहाँ टाइम वाला लिख लेते हैं कि टाइम कितना कितना हो सकता है। तो टाइम यहाँ हो जाएगा वन सेकेंड ले लेते हैं, one two three four five six seven, ठीक है। अब इतना चीज़ करने के बाद बोल रहे हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ में आपको एरिया कवर्ड करना है। अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ में अगर एरिया क्या बतलाता है ये सवाल बोल रहे हैं। तो अगर मान लिया कि यहाँ से कोई टू सेकेंड जब टाइम था तब उसका थर्टी मीटर पर सेकेंड वेलोसिटी था। जब फोर सेकेंड का टाइम लिया तो फोर्टी, फोर सेकेंड में फोर्टी गया, ठीक है, और सिक्स सेकेंड में वो टेन तक के पहुंचा। तो इसका ग्राफ ऐसा बनेगा, ठीक है। अगर मान लिया ऐसा कुछ हुआ तो ग्राफ ऐसा बनेगा। अब इतना इतना के बीच का एरिया निकालना है, तो इतना इतना के बीच का एरिया का मतलब ये हुआ कि इसको हम लोग ब्लैंक्स कर देंगे, यानी कि इसको भर देंगे, इसको हम लोग ऑक्यूपाइड एरिया बोल सकते हैं। तो ये जो एरिया बतलाएगा वो एरिया क्या बतलाएगा, ये हम लोगों को सवाल पूछ रहा है, ठीक है। देखिए आप अच्छे से देख पा रहे होंगे, सबसे पहला बोला कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ बनाओ, हम वेलोसिटी टाइम ग्राफ भी बना दिए। फिर क्या बोला कि आप एरिया को डिनोट्स कीजिए, तो हम एरिया को डिनोट्स करने के लिए टू सेकेंड में माने कि वो थर्टी से स्टार्ट हुआ, अगले फोर सेकेंड में हो गया फोर्टी तक के, फिर सिक्स सेकेंड का बीता टाइम तो वो टेन पे आ गया, टेन के सामने। तो इस तरीके से यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट हुआ थर्टी पे और टेन पे लास्ट पॉइंट हुआ, एंडिंग हुआ। तो अब यहाँ से स्टार्ट करके यहाँ एंड हो रहा है, तो इसके बीच के एरिया को दिखाने के लिए इसको जो है नीचे की ओर मिला दिए, इसको भी हम लोग नीचे की ओर मिला दिए। अब इसके बीच में जो कुछ भी मिल रहा है उसको हम लोग भर दिए। अब ये एरिया क्या बतलाता है, ठीक है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में जो एरिया बतलाता है, आप याद रखिएगा कि जो एरिया हमें मिलता है वो एक डिस्प्लेसमेंट होता है या फिर डिस्टेंस होता है जो किसी भी ऑब्जेक्ट के द्वारा ट्रैवल्ड किया गया है। जैसे मान लिया यहाँ पे एरिया का नाम रख दीजिए A B C D E, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे here area A B C D E gives, यानी कि जो area A B C D E in, in velocity time graph, velocity time graph, यानी कि वेलोसिटी टाइम ग्राफ में जो area A B C D E है वो गिव्स हमें क्या बतला रहा है, क्या दे रहा है, कौन सी बातें सिखा रहा है, तो यही दे रहा है कि distance, sorry distance travel, travel by an object, by an object या फिर डिस्प्लेसमेंट, Displacement of an object, ठीक है। अगर आपको ऐसा कहीं सवाल मिले या फिर कोई पूछे कि भाई वेलोसिटी टाइम ग्राफ है लेकिन उसमें कोई ना कोई एरिया है, कोई ना कोई एरिया को अगर हम दिखाना चाहते हैं तो उस एरिया से हमें क्या प्राप्त होगा, यानी कि उस क्वांटिटी को हम लोग क्या बोलेंगे, क्या वो मापता है, क्या मेजर करता है एरिया। तो यही बोलेंगे कि जो एरिया दिखाते हैं वो या तो distance travel by an object, distance मापेगा, नहीं तो डिस्प्लेसमेंट मापेगा। तो इस ग्राफ, इसका आंसर ये हुआ कि पहले ग्राफ बना दीजिए और फिर उसका आंसर लिख दीजिए। तो इस तरीके से ग्राफ से रिलेटेड कुछ हम लोग क्वेश्चंस आंसर को किए जो एनसीईआरटी बुक से था, और that is a very very important questions. ये सब सारे एग्जाम में आ भी सकते हैं क्योंकि ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन मोशन का आता ही आता है, ठीक है। तो आज के क्लास को क्वेश्चन आंसर करते करते हम लोगों का टाइम हो गया, तो आज के क्लास को यहीं तक स्टॉप करते हैं। अब अगले क्लास में हम लोग इक्वेशन के बारे में पढ़ेंगे, motion of equation, equation of motion, ठीक है। मोशन के समीकरण कितने होते हैं, उसको प्रूफ कैसे करते हैं। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।